अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है Ghulam Qadir and welcome back to Qadir's graphic YouTube channel. Thumbnail देखकर तो आप समझ गए होंगे कि आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं photoshop के छः ऐसे शॉर्टकट्स जो आपका टाइम हमेशा सेव कर सकते हैं। मैं हमेशा इन शॉर्टकट्स को बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ जहाँ पर मेरा टाइम हमेशा सेव होता है। तो शॉर्टकट यूज़ क्यों किए जाते हैं दोस्तों? शॉर्टकट हमेशा यूज़ किए जाते हैं जहाँ पर हमारा टाइम सेव हो सके। हम अगर शॉर्टकट को यूज़ ना करें तो हमारा एक्स्ट्रा टाइम कभी ना कभी क्लिक्स में लग ही जाता है, लेकिन शॉर्टकट जस्ट वन टू क्लिक में हमारा काम आसान कर देते हैं और हमारा हमेशा कुछ टाइम बचा देते हैं। तो वही शॉर्टकट मैं आज की वीडियो आपको बताने वाला हूँ। ये जस्ट छः शॉर्टकट है, शॉर्टकट्स बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन आज की वीडियो में आपको छः ऐसे शॉर्टकट बताने वाला हूँ जो मैं सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ और जो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकते हैं। तो दोस्तों टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन मेक श्योर करते हैं अगर आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहती है तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट जरूर कीजिएगा कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही या नहीं रही। और अगर इसी तरह की वीडियो आप इलस्ट्रेटर के शॉर्टकट पर देखना चाह रहे हैं या इसी तरह पार्ट टू देखना चाह रहे हैं तो comment सेक्शन आप लोगों के लिए खुला हुआ है। तो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं हमारे photoshop की स्क्रीन पर और इसी ये मैंने जो पोस्ट ओपन की हुई है इसी के ऊपर हम हमारे पूरे छः के छः शॉर्टकट्स अप्लाई करेंगे। और ये पोस्ट ही मैंने ऐसी ली है जिसमें आपको जो हम छः शॉर्टकट देखेंगे वो ईजिली आपको समझ आ जाएगी। सबसे पहले हम हमारे पहले शॉर्टकट की बात करते हैं और मैं आपको हर शॉर्टकट के साथ उसका रीज़न ही बताऊंगा कि क्यों वो शॉर्टकट ज़्यादा इजी है और मैं उसको क्यों यूज़ करता हूं। अब दोस्तों जैसे आपके सामने यहाँ पर पोस्ट डिज़ाइन खुली हुई है, हो सकता है आप थंबनेल डिज़ाइनर हो, हो सकता है आप लोगो डिज़ाइनर हो या कोई भी डिज़ाइनर हो, आप कभी भी कोई एक कंपनी के लिए काम करते हैं। जैसे मैं आपको अपनी एग्जांपल देता हूं कि जैसे एक कंपनी है, उस कंपनी की हमने एक ही सोर्स फाइल के अंदर मल्टीपल हम या हम ये कह सकते हैं कि इसका एक टेम्पलेट बनाया, एक सोर्स फाइल बनाई और उसके अंदर ही हम उसकी मल्टीपल पोस्ट बनाते रहते हैं। अब जैसे ये मेरी एक पोस्ट हो गई तो अब इस पोस्ट को इस फोर स्क्रीन्स मुझे एक्सपोर्ट करना है, तो हम क्या करते हैं, ये पूरी पोस्ट हम बना लेते हैं और फिर हम जाते हैं फाइल में और एक्सपोर्ट में जाते हैं और हम फिर कर देते हैं save for web. Save for web इसलिए करते हैं क्योंकि ये थोड़ी ज़्यादा हाई क्वालिटी में और हमारे पास यहाँ पे प्रीसेट्स भी दे रहता है और हमारे पास यहाँ पे काफ़ी अच्छे रिजल्ट आते हैं हमें जब स्क्रीन पे पोस्ट करना होता है। बट दोस्तों ये तो एक पोस्ट है। अब जैसे मैंने एग्जांपल दी कि हम कंपनी के लिए एक टेम्पलेट बनाते हैं, उसके बाद हम मल्टीपल पोस्ट बनाते हैं, तो आप खुद सोचेंगे जब आपके पास यहाँ पर दस से पंद्रह आपके यहाँ पर मल्टीपल पोस्ट बनी हुई है एक सोर्स फाइल के अंदर, तो बार बार आप जाओगे वहाँ पे क्लिक करोगे, then आप फाइल में जाओगे, एक्सपोर्ट पे जाओगे और फिर सेव फॉर वेब करोगे, तो ये काफ़ी ज़्यादा लंबा प्रोसेस हो जाता है। तो दोस्तों इसके लिए सबसे बेस्ट जो हमारा पहला शॉर्टकट है, और आप चाहे फिर एक के लिए एक्सपोर्ट करना चाह रहे हैं या मल्टीपल टेम्पलेट्स के लिए एक्सपोर्ट करना चाह रहे हैं, तो ये जो हमारा शॉर्टकट है वो है ऑल्ट कंट्रोल शिफ्ट एस। आपको यहाँ पे आगे पीछे कहीं क्लिक नहीं करना, आपने just alt control shift S press किया और यहाँ पर सेव फॉर वेब वाली फाइल आ गई है।
आपके पास यहाँ पे मल्टीपल्स की फाइल फॉर्मेट्स हैं, आपके पास प्रीसेट है और आप जिसे सेव पे क्लिक करेंगे तो आपको वो ये लोकेशन में लेके जाएगा जिस लोकेशन पर आपको सेव करना है। तो दोस्तों ये वाला शॉर्टकट बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है और अगर आपको ये शॉर्टकट याद नहीं दे रहा तो आप इस शॉर्टकट को देख सकते हैं अपनी याद दहानी के लिए कि आप फाइल में गए, एक्सपोर्ट में गए और सेव फॉर वेब के बिल्कुल आगे यहाँ पे लिखा हुआ है ऑल्ट शिफ्ट कंट्रोल एस और आपको ये शॉर्टकट बहुत ज़्यादा काम आएगा जब आप मल्टीपल पोस्ट बनाएंगे एक ही सोर्स फाइल के अंदर। तो दोस्तों अब हम चलते हैं हमारे दूसरे शॉर्टकट की तरफ। अब जो दूसरा दोस्तों जो शॉर्टकट है वो बिगिनर के लिए काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है और जिसमें मुझे भी सीखने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया, वो यूँ लग गया कि दोस्तों कभी कभी एज अ बिगिनर हम काफ़ी गलतियाँ कर देते हैं कुछ भी डिज़ाइन करने में, फिर चाहे वो क्रिएटिव डिज़ाइन में हो, फ्लायर्स डिज़ाइन में हो, ब्राउज़र डिज़ाइन में हो, उसमें क्या होता है कि हम काफ़ी ज़्यादा गलतियाँ कर देते हैं, फिर हम कंट्रोल जेड करते रहते हैं। कंट्रोल जेड करते करते दोस्तों अचानक से उसकी लिमिट्स ख़त्म हो जाती हैं और ज़्यादातर हमें पता ही नहीं होता कि एक चीज़, जैसे मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर भूल से मेरे से ये जो वन लिखा हुआ है ये यहाँ पर डिलीट हो गया। तो अब काफ़ी लोग क्या करते हैं कि कंट्रोल जेड करते हैं, कंट्रोल जेड करते रहते हैं और उनकी फाइल यहाँ पर पूरी ख़त्म हो जाती है, जो कि उन्होंने जितना भी काम किया वो सब यहाँ पर ख़त्म हो जाता है, लेकिन उनको फिर पता ही नहीं लगता कि इसको रीडू कैसे किया जाए। अब सबसे पहले समझ लेते हैं कि जो हम कंट्रोल जेड करते हैं वो कहलाता है अंडू, जहाँ से हमने उस चीज़ को गायब कर दिया और उस चीज़ को वापस लाने के लिए एक शॉर्टकट होता है जिसको हम कहते हैं रीडू। तो अगर जैसे देखें यहाँ पे भूल से मुझसे वन डिलीट हो गया, तो अब मुझे इसको वापस लाना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट जेड। उसको वापस लाने के लिए हमने कर दिया कंट्रोल जेड और उसको वापस हटाना है कि आपने कहा कि भूल से वापस आ गया तो आप क्या करोगे, कंट्रोल शिफ्ट जेड। अब ये तो हमारा सिर्फ एक में था जो मैंने करके दिखाया, लेकिन ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होती है बिगिनर्स में कि हमने एक चीज़ भूल से डिलीट कर दी, उसको वापस कैसे लाएं, तो उसके फिर उसमें फिर क्या करते हैं, वो फिर से न्यू से डिज़ाइन बनाते हैं और वहाँ पर ये पूरा प्रोसेस करते हैं। अब हमने ये तो देख लिया कि हम रीडू और अंडू कैसे कर सकते हैं, लेकिन जो मैंने आपको कहा कि कंट्रोल जेड कर देते हैं लिमिट्स खत्म हो जाती है, उस लिमिट को आप कैसे इंक्रीज कर सकते हैं। तो दोस्तों उसके लिए फिर क्या है कि आप जाओगे एडिट में और एडिट में आप जाओगे प्रेफरेंसेस और यहाँ पर जनरल में। अब जनरल में तो हमें नहीं जाना, हमें जाना परफॉर्मेंस में, बट यहाँ पर आपको फिर से इतने क्लिक करने के बजाय मैं आपको यहाँ पर शॉर्टकट दिखाना चाह रहा हूँ, वो है कंट्रोल के। आपने उसकी लिमिट्स कम करनी है, बढ़ानी है, आपके ऊपर है। आप क्या करोगे, अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के दबाओगे और वही वाला जनरल वाला जो हमारा डॉक्यूमेंट है वो ओपन होके आ जाएगा। अब आपने कहीं नहीं जाना, आपने जाना है परफॉर्मेंस में और कहीं भी नहीं देखना, आपने आ जाना है यहाँ पे हिस्ट्री स्टेट्स में। आपके पास यहाँ पे हो सकता है बीस लिखा हो, पच्चीस लिखा हो, लेकिन मेरे पास यहाँ पे फिफ्टी लिखा है, मैंने इनके फिफ्टी रखा हुआ है। वैसे इतनी रिवीजन्स होती नहीं है, बट ये कि इसको आप और भी बढ़ा सकते हो, आगे तक कर सकते हो। बट दोस्तों याद रहे ये आपके, अ, ये आपकी स्पेसिफिकेशन पे भी डिपेंड करता है आपके पीसी की, तो आप इसको देख लें। बट फिफ्टी is enough होता है, इससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती। तो आप इसको यहाँ से कम भी कर सकते हैं, इसको यहाँ से बढ़ा भी सकते हैं।
और I hope so दोस्तों आपको ये चीज़ समझ आ गई हो और आपको और आपके लिए हेल्पफुल भी हो। तो ये भी हमने देख लिया हमारे दूसरे शॉर्टकट में कि हम कैसे अंडू कर सकते हैं, कैसे रिडू कर सकते हैं और कैसे इसके लिमिट्स को हम बढ़ा सकते हैं। अब हम चलते हैं हमारे तीसरे वाले शॉर्टकट पर। अब जो दोस्तों हमारे पास जो यहाँ पे तीसरा वाला शॉर्टकट है वो ये है कि काफ़ी बार जो मैं वीडियोस बना रहा होता हूँ तो वीडियोस में मैं जब ब्रश लेता हूँ तो मैं यहाँ पर सेटिंग नहीं कर रहा होता। मुझे इस ब्रश की हार्डनेस कम करनी है, बढ़ानी है, मुझे इसका साइज़ बढ़ाना कम करना है। तो काफ़ी ज़्यादा मुझे जो मेरे व्यूवर्स हैं वो पूछते हैं कि आप ये कैसे कर रहे हो जबकि मैं वहाँ क्लिक भी नहीं करता। तो दोस्तों इसका शॉर्टकट मैं आपको बता रहा हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसकी जो मैं आपको एग्जाम्पल दे सकता हूँ तो ये मेरे पास यहाँ पर मेरा एक बॉक्स बना हुआ है, इस बॉक्स पे मास्क बना हुआ है। तो इसका यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मास्क इसका मैं डिलीट कर देता हूँ, ये पूरा हो गया है। और अब इसको हम देते हैं एक न्यू मास्क। अब जैसे यहाँ पर ये बॉक्स है तो मैं इसको इसी तरह शेड देना चाह रहा हूँ। तो आप कीबोर्ड से दबाओगे कंट्रोल ऑल्ट, कंट्रोल ऑल्ट के साथ आपने अपने माउस का दबाना है राइट क्लिक। आप जैसे राइट क्लिक प्रेस करके रखोगे, आपने याद रखना है, आपने सिर्फ क्लिक नहीं करना, आपने उसको प्रेस करके रखना है। तो आपने कंट्रोल पर दबाया, ऑल्ट दबाया और अपने माउस के राइट क्लिक पर आपने प्रेस करके रखा है। तो आप जिसे ऊपर लेके जाओगे तो दोस्तों आप देख रहे हो कि इसकी हार्डनेस कम हो गई। लेकिन आप जैसे नीचे लेके आओगे आप देख रहे हो नंबर पर हार्डनेस उसकी बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है और जहाँ हंड्रेड पर आकर अब ये रुक जाएगा। अब इसी तरह अगर आप इसको इसका साइज कम करना चाह रहे हो तो आप साइज कम करने के लिए लेके जाओगे अपने माउस को राइट लेफ्ट की तरफ, और अगर आपने आपका डायमीटर बनाना है यानी उसको साइज बढ़ाना है तो आप लेके जाओगे फिर उसको राइट की तरफ। तो ये आपके पास ऑप्शन है कि ऊपर लेके जाओगे तो हार्डनेस कम होती रहेगी और नीचे लेके आओगे तो हार्डनेस बढ़ती रहेगी। और इसी तरह आप डायमीटर को लेफ्ट पे लेके जाओगे तो वो साइज छोटा होता रहेगा और इसी तरह अगर आप उसको आप उसको राइट पे लेके आओगे तो उसका साइज बढ़ता रहेगा। अब मुझे यहाँ पर हार्डनेस कम करनी है तो मैं क्या करूँगा, हार्डनेस को इसको ऊपर लेके आऊँगा और डायमीटर में यही रखूँगा और मैं यहीं पर आकर अपना जो माउस का प्रेस है उसको छोड़ूंगा और बाद में मैं अपना शॉर्टकट छोड़ूंगा जो मैंने कंट्रोल और ऑल्ट दबाया था। और अब मैं क्या करूँगा, यहाँ से जो मेरा मास्क सेलेक्टेड है, अब मैं क्या करूँगा, यहाँ से जस्ट क्लिक करूँगा और क्लिक करने के बाद मैं इसको यहाँ से इजीली रिमूव कर सकता हूँ। जो आप देख रहे हैं यहाँ पर ये अप्लाई हो रहा है। और दोस्तों ये शॉर्टकट भी लर्न करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया, तो ये भी एज अ बिगनर काफ़ी ज़्यादा लोग पूछ रहे होते हैं कि ये कैसे होता है। तो दोस्तों ये आप इस तरह कर सकते हो। तो दोस्तों ये हो गया हमारे तीन शॉर्टकट। अब चलते हैं हमारे फोर्थ शॉर्टकट पे। अब जो दोस्तों हमारा जो फोर्थ शॉर्टकट है वो ये है कि दोस्तों काफ़ी बार हमें किसी इमेज पर आ, हमें अप्लाई करना होता है फिल्टर। फिल्टर्स हमें कहाँ मिलते हैं, फिल्टर्स हमें यहाँ मिलते हैं और यहाँ पर मल्टीपल हमारे फिल्टर्स हैं। बट दोस्तों अब जैसे मेरे पास एक ये इमेज है, अब मैं जिसमें इस फॉन्ट पे क्लिक करूं या कोई अपने रेक्टेंगल पर क्लिक करूं तो दोस्तों वो याद है वो एक सिंगल शेप है या वो एक सिंगल लेयर है, तो जाहिर सी बात है मैं जिस पर भी अप्लाई करूंगा तो वो उस सिंगल पर अप्लाई होगा। लेकिन अब मैं क्या चाह अब मैं क्या करना चाह रहा हूँ कि मैं अपनी इन सारी फाइल्स को एक वन लेयर बनाना चाह रहा हूँ और मैं चाह रहा हूँ कि वो जब एक मर्ज लेयर बन जाए, मर्ज लेयर करने के बाद मेरी जो पिछली फाइल्स हैं उन पे कोई डी उन पे कोई मसला ना आए, जबकि वो मेरे पास बैकअप में अवेलेबल हूँ। अब काफ़ी सारे बिगिनर्स में क्या गलती करते हैं कि वो ऊपर से क्लिक करते हैं पहली लेयर से और नीचे लेयर पे जाके हमें क्लिक करते हैं और कंट्रोल ई दबा देते हैं। अब इससे क्या हो गया कि उनकी लेयर मर्ज तो हो गई, लेकिन उनके पास पीछे कोई बैकअप ही नहीं है। अब वो क्या करते हैं कि वो यहाँ पर फिल्टर अप्लाई कर लेते हैं, यहाँ पर फिल्टर में जाते हैं कन्वर्ट टू स्मार्ट फिल्टर्स और यहाँ कैमरा और फिल्टर को भी अप्लाई करते हैं। और वो जैसे ही अपनी फाइल को बंद करके अगेन खोलते हैं तो उनके पास अब उनको कभी कोई एडिट करना है तो उनके पास कोई ऑप्शन होता ही नहीं है। तो दोस्तों ये बहुत गलत तरीका है इसको करने का। इसको करने का सबसे अच्छा तरीका है और जो मैं भी यूज़ करता हूँ वो ये करता हूँ कि आप सबसे पहले अपनी फर्स्ट लेयर को सेलेक्ट करें और अपनी लास्ट लेयर को सेलेक्ट करें। शिफ्ट दबा के, शिफ्ट दबा के क्या होता है कि आपकी सारी लेयर्स उसके अंदर आती हैं। फिर आप बनाएं कंट्रोल जी से उसका ग्रुप, आपने ग्रुप बना दिया। अब भी आपने उसको मर्ज नहीं करना, अब आपने क्या करना है, कंट्रोल जे करना है फॉर डुप्लीकेट और फिर आपको इस ग्रुप को कर देना है कंट्रोल ई। कंट्रोल ई से क्या हो गया कि अब आपके यहाँ पे मर्ज लेयर बन गई। अब इससे क्या होगा कि आप इस पर कोई भी कैमरा और फिल्टर अप्लाई करें, आपको कोई कभी चेंजेस करनी याद आ गई तो आप डैश लेयर को बंद करें और नीचे आप उसको वापस अगेन एडिट करके इसी तरह ग्रुप बना के और कंट्रोल ई कर सकते हैं। अब दोस्तों ये थोड़ा और बड़ा तरीका है, तो इसका एक दूसरा भी तरीका ये कि आप विदाउट ग्रुप बनाए सब करना चाह रहे हैं तो अपनी फर्स्ट लेयर को सेलेक्ट करें और लास्ट लेयर को सेलेक्ट करें और आप दबा दें कंट्रोल ऑल्ट ई। तो इससे क्या होगा दोस्तों, आपकी लेयर ने आप, आपने कोई ग्रुप ही नहीं बनाया और आपकी सब लेयर्स पीछे हैं और यहाँ पर आपकी मर्ज फाइल यहाँ पर आ चुकी है। तो दोस्तों ये दो तरीके हैं और एक शॉर्टकट के जरिए आपको यहाँ पे तीन से चार शॉर्टकट पता लग गए। तो I hope से दोस्तों आपको मेरा फोर्थ शॉर्टकट भी समझ आया होगा। अब हम चलते हैं हमारे फिफ्थ शॉर्टकट। अब दोस्तों जो हमारा फिफ्थ शॉर्टकट है वो मैं आपको अपने एग्जाम्पल समझाता हूँ। जैसे मेरी थीम का कलर आपको पता है, जैसे कादिर ग्राफिक का qadirs graphics की जो थीम का कलर है वो है ब्लू ब्लैक एंड वाइट। तो कभी कभी मैं अपना ब्लू सेलेक्ट करना चाहता हूँ तो मुझे कभी कोड याद नहीं रहता, तो अब मुझे फाइल को यहाँ पे लाना पड़ेगा और फिर उसको ओपन करना पड़ेगा, फिर उसकी वहाँ पे शेप्स में से उसका कोड क्लिक करके फिर मुझे यहाँ लाना पड़ेगा। तो ये बहुत ज़्यादा लंबा प्रोसेस हो जाता है। तो इसके लिए सबसे बेस्ट मिसाल क्या है कि आप एक जेपेग ओपन कर लो, वो भी photoshop में नहीं, जस्ट बाहर ओपन करो, अपनी टैब को यहाँ पे छोटा कर दो। जैसे मेरे पास यहाँ पे भी विजन वर्ड्स का है, कादिर ग्राफिक्स का नहीं है, बट मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि photoshop के बाहर आप कब जब भी कोई कलर सेलेक्ट करना चाह रहे हो तो उसके लिए क्या करो, आपके पास जेपेग ओपन है, photoshop ओपन है। अब आप क्या करो, यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको जो भी शेप का कलर चेंज करना है, आपने उस शेप पे क्लिक किया, उसके यहाँ पर आप कलर्स में आ गए। कलर्स में आने के बाद आपके पास देखें यहाँ पर आएगा आई ड्रॉपर। आपने photoshop से क्लिक करके रखना है, याद रहा आपने क्लिक करके रखना है और photoshop से आप जैसे ही बाहर लेकर आ गए तो देखें आप उसने कलर पिक करना शुरू कर दिया। अब ये जैसे येलो है, इसके चेहरे पर लेके आते हैं तो उसने कलर चेंज कर दिया। अब मैं ब्लैक पे लेके आऊँगा तो ब्लैक हो जाएगा। तो अब जैसे मैं जैसे हम एग्जांपल लेते हैं, जैसे येलो पे क्लिक करूंगा, मैंने क्लिप पे क्लिक किया येलो पर, इसने यहाँ पे येलो यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर हो गया ओके। और मेरा photoshop में बगैर कुछ ओपन किए मैंने बाहर से सोर्स लिया और मैंने उसको यहाँ पे कलर पिक कर लिया। अब ये सिर्फ इसके लिए नहीं है, या आप वेबसाइट्स पे भी लगा सकते हो कि आपको वेबसाइट पे कोई किसी का कलर पसंद आ गया तो आप photoshop का यहाँ पे टैब छोटा करो, वेबसाइट ओपन करो और अपने अपने जो आई ड्रॉपर टूल है कलर्स वाला, उसको आपने याद रखना है कि क्लिक करके बाहर नहीं लेके जाना, आपने उसको प्रेस करके बाहर लेके जाना है, फिर जाके वो सेलेक्ट करेगा और जो आपको कलर अच्छा लगे वहाँ पर आप उसको ड्रॉप कर दें और ओके कर दें। तो दोस्तों ये था हमारा फिफ्थ शॉर्टकट। अब हम चलते हैं हमारे लास्ट और सिक्स्थ शॉर्टकट पर। अब जो हमारा दोस्तों जो लास्ट शॉर्टकट है, जो सिक्स्थ शॉर्टकट है, वो सब शॉर्टकट्स का शॉर्टकट है। इसका मतलब क्या है कि दोस्तों कभी-कभी अब जैसे मैंने आपको कोई शॉर्टकट बताया, आपको याद रहा हो नहीं रहा हो, तो सबसे बेस्ट चीज़ क्या होती है कि आपके पास एक पूरी एच टी एम एल की फाइल ही सेव हो जाए, पूरी वेब की फाइल सेव हो जाए, जहां पर photoshop के सारे जो आपने अपनी तरफ से, अपनी तरफ से आपने बनाया शॉर्टकट या photoshop के जो डिफ़ॉल्ट शॉर्टकट हैं वो आपको देखने हैं, जो आपको हमेशा याद रहें कि आपने photoshop ओपन किया हुआ और वो फाइल ओपन हो, आप उसको देखते हुए अपने शॉर्टकट्स को याद करें, उसे प्रैक्टिस करें। तो उसके लिए भी एक शॉर्टकट है और वो शॉर्टकट है ऑल्ट कंट्रोल शिफ्ट और के। आप जैसे इसको दबाओगे तो यहाँ पर एक न्यू डॉक्यूमेंट ओपन आ जाएगा और आपने यहाँ पे करना है इसको समराइज। समराइज करने के बाद आपने कोई भी यहाँ पे इसको लोकेशन दे देनी है और कर देना है आपने सेव। अब ये जैसे ही सेव होगा तो यहाँ पर आपके पास एक न्यू फाइल ऑटोमेटिक ओपन होके आ जाएगी और ये रहे दोस्तों आपके सारे photoshop के शॉर्टकट्स जो आपने अपनी तरफ से बनाए हों या photoshop के जो डिफॉल्ट शॉर्टकट हों वो सारे यहाँ पर आ गए। अब इसमें क्या होता है दोस्तों, तो शुरू में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन इसमें आपको लास्ट में इतने नहीं दिखेंगे। सबसे ज़्यादा जो हमें शुरू में जो काम आते हैं वो हमारे ये वाले शॉर्टकट आते हैं और इसको आप इजीली यहाँ पर बराबर ओपन करके अपने जो photoshop में उसको आप इजीली यहाँ पर सेव कर सकते हैं, उसको आप याद यानी करके अप्लाई करके उसको आप याद कर सकते हैं, जो कि शॉर्टकट बहुत ज़्यादा ईजी हैं और वो आपके काम को ईजी आपको आपके काम को बहुत ज़्यादा फास्ट बनाते हैं। I hope so दोस्तों आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी और अगर हेल्पफुल रही है तो कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा कि आज की वीडियो में जो मैंने शॉर्टकट बताया वो आपको पता थे या नहीं पता थे। अगर नहीं पता थे तो इसको आप ज़रूर अप्लाई कीजिएगा अपने वर्क में। तो दोस्तों मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।